बिन पानी सब सून, ये तो आपने सुना ही होगा। अपनी प्यास बुझाने के लिए लोगों को कभी मीलों का सफर तय करना पड़ता है तो कभी घंटों कतारों में लगना पड़ता है। बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने ड्रीम प्रोजेक्ट के तहत घर घर पानी उपलब्ध कराने के लिए नल जल योजना चलाई है, लेकिन ये भी अन्य सरकारी योजनाओं की तरह ही लापरवाही की भेंट चढ़ गया है। कटिहार में पानी की समस्या को दूर करने के लिए लोगों ने अपने श्रमदान से कुएं के अस्तित्व को महफूज रखने के लिए बीड़ा उठाया है। ये तस्वीर कटिहार के हल्फा इलाके की है, जहां लोग कुआं को जिंदा करने की कवायद में जुटे हैं। बताया जाता है कि कभी इलाके का ये इकलौता कुआं हजारों लोगों के हलक की प्यास मिटाने के साथ अन्य कामों में उपयोग आता था, लेकिन धीरे-धीरे ये कुआं सूख गया। लोग भी इसके विकल्प के तौर पर ट्यूबवेल का प्रयोग करने लगे, लेकिन इन दिनों सूबे में आसमान से उगल रही आग ने ट्यूबवेल के भूजल के स्तर को पाताल में पहुंचा दिया। लिहाजा परेशान लोग करें तो क्या करें, कुआं को दोबारा जिंदा करने के लिए कवायद में जुटे हैं। सुनिए स्थानीय ग्रामीण अजय गुप्ता और नरेश पासवान की जुबानी।
ये कुआं 100 वर्ष से ज़्यादा की कुआं है और हमारे ग्राम हफलागंज 12 वार्ड के हफलागंज हैं, समाज हैं और 12 वार्ड में यही एक कुआं अभी संचालन में है।
ये मंदिर परिसर में है।
जी।
अच्छा, ये किस किस शुभ अनुष्ठान, हर तरह का शुभ अनुष्ठान में लोग
आम जनता के अनुष्ठान में है।
अच्छा, तो क्या हुआ? कुआं प्रशासन की तरफ से साफ सफाई नहीं होता है?
प्रशासन के तरफ से कोई साफ सफाई नहीं होते हैं और ये मतलब जो है कुआं मतलब जो सरकार के घर में एंट्री ब्लॉक में एंट्री है, तो एक बार मतलब जो है हमने साफ इसको करवाया, जो भी पैसा खर्च हो, बाद में मतलब इसका सेक्शन मतलब आया तो प्लास्टर वगैरह हुआ नहीं, सरकारी संस्था से प्लास्टर वगैरह मतलब जो हुआ, फिर उसके बाद ध्वस्त हुआ।
ग्रामीण लोग करवाए
तब उसके बाद जो है ग्रामीण लोग अपने सहयोग से इस कुएं को कचरे वगैरह निकाले और विधि विधान हिंदू लोगों का सभी का होता है।
अब अब क्या चाहते हैं?
तो अब चाहते हैं कि और इस कुएं की साफ सफाई हो, जल ही जीवन है, पीने की लायक पानी हो, नहाने की लायक पानी हो।
ये कुआं बहुत पुराना है, हम लोग के जन्म से क्या हम लोग के दादा परदादा है उसके भी बहुत ज़्यादा पुराना है, मतलब सौ साल से ज़्यादा पुराना कुआं है। और ये कुआं का एक महत्व है कि जो भी धार्मिक कार्य होते हैं, चाहे वो अथी हो, शादी विवाह हो या फिर और किसी के यहाँ पूजा पाठ हो, जब उसे गंगा जल भी नहीं मिलता है तो इस कुएं का पानी ले लेके वो गंगा जल समझते हैं और अपना पूजा पाठ करते हैं घर में। ये कुआं क्या हुआ कि अभी तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ा और उसके बाद क्या हुआ कि इसका जल स्तर धीरे धीरे नीचे चला गया तो सूख गया था। तो सभी ग्रामीण लोग जो है कोशिश किए मिलके कि इस कुआं को साफ़ सफाई किया जाए। उसके बाद कुआं हम लोग सब मिलके इसको कुआं का साफ़ सफाई किए और उसको जो कचरा था निकाले और जो बालू उलू भी था उसको भी निकाले तो जल स्तर थोड़ा नीचे ऊपर आ गया और जिससे जो है अब पूरे विधि विधान से जो है पानी निकल रहा है और सबके घर में शादी विवाह भी मंगल कार्य हो रहे हैं।
प्रशासनिक स्तर पर कोई साफ सफाई के लेकर जल जीवन हरियाली मॉडल लेकर कुछ हुआ है?
जल जीवन हरियाली के रूप में काम हुआ था, दो साल पूर्व हुआ था, लेकिन वो ऊपरी हुआ, अंदरूनी कुछ नहीं हुआ ताकि कुएं से पानी निकल सके।
अब साफ पानी हो रहा है।
हाँ, अब साफ पानी आ रहा है, ग्रामीण लोग खुश हैं और जो भी काम किए हैं उसके प्रति आभार व्यक्त किए हैं।
आज भी धार्मिक आयोजनों या शुभ अनुष्ठानों की शुरुआत पहले नदी या कुएं से जल भरने और उस जल से घर लौटकर अनुष्ठान शुरुआत करने की परंपरा बेहद पुरानी है। शहरीकरण के दौर में आज भी छोटे शहरों में कुओं से जल भराई रस्म के बाद अनुष्ठान होते हैं। ऐसे में कटिहार के लोगों द्वारा श्रमदान से कुओं को जिंदा करने की कवायद सराहनीय है। Punjab kesari TV के लिए कटिहार से राजीव कुमार की रिपोर्ट।